फ्रेंड्स, आज हम कुछ क्वेश्चन करेंगे जो आपके थंबनेल पे आपको दिख रहा होगा कि आज किसकी क्लास होगी। आज हिंदी पे बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ठीक है। जो हिंदी आपकी लैंग्वेज होती है एग्ज़ाम्स में, तो आपकी आज हिंदी की क्लास होगी, ठीक है। तो देखिए, ऑब्जेक्टिव कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके पेपर में आए हुए हैं, ठीक है। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन की रचनाओं का सही अनुक्रम, ठीक है। आपको सही अनुक्रम बताना है किसका, हरिवंश राय बच्चन की रचनाओं का, ठीक है। देखिए, मधुकलश, मधुबाला, मधुशाला और निशा निमंत्रण, इन चारों का आपको अगर कब इन इस, ये सब लॉन्च हुई हैं अगर पता होगा तो आप इसका सही अनुक्रम लगा सकते हैं, ठीक है। देखिए, मधुशाला सबसे पहले आया था। मधुशाला जो है वो 1935 में आया था। मधुबाला उसके बाद आया था 1936 में। उसके बाद मधुकलश आया था 1937 में और उसके बाद आया था निशा निमंत्रण 1938 में, ठीक है। तो आपका बी वाला आंसर यहाँ पे सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सुमेल कीजिए। सुमेल करना है हिंदी साहित्य सम्मेलन। देखिए ये ये तीनों जो हैं आपके सभा सम्मेलन दिए हैं और ये इसकी स्थापना दिवस है, ठीक है। पहला क्या है, हिंदी साहित्य सम्मेलन। हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना कब हुई? 1910 में, ठीक है। सेकेंड क्या है, काशी नागरी प्रचारणी सभा। काशी नागरी प्रचारणी की सभा कब हुई थी? 1893 में। और राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा की स्थापना कब हुई? 1918 में, ठीक है। देखिए कौन सा ऑप्शन यहाँ राइट होगा, फर्स्ट का सी, फर्स्ट का सी, सी, सेकंड का ए, ठीक है। डी वाला ऑप्शन चेक करिए, डी वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, तुलसीदास के रचनाकार कौन है? तुलसीदास किसने लिखी है? कि यहाँ तक सबको पता होगा, सूर्य, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने तुलसीदास की रचना की है। और तुलसीदास जो है वो इनकी लंबी कविता है। और सूर्यकांत सूर्यकांत त्रिपाठी जो निराला थे वो और भी रचनाएं किए हैं, जिसमें अनामिका है और आराधना है, गीत कुंज है, संध्या काकली है, गीतिका है, परिमल है, अड़िमा है, बेला है, नए पत्ते, अर्चना, ये सारी जो है वो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचनाएं हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूर्यकांत त्रिपाठी, त्रिपाठी की जो रचनाएं हैं उनको बिल्कुल याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अन्या से अनन्या आत्मकथा किसकी है?
देखिए अन्या से अनन्या जो आत्मकथा है वो किसने, किसकी है? वो प्रभा खेतान की है, ठीक है। प्रभा खेतान ने अन्या से अनन्या लिखी है जो एक आत्मकथा है। देखिए ये भी पूछ सकता है कि ये है क्या, ठीक है, तो ये एक आत्मकथा है, ठीक है, प्रभा खेतान ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसका वाक्य है, ये किसने लिखा है, ठीक है। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, ये option number A Kabir, B Dadu, C Nanak और डी रैदास। देखिए सब लोग आंसर कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? आंसर मैं बता देती हूँ यहाँ पर, आंसर आपका डी रैदास होगा। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी रैदास ने लिखा है, ठीक है। और रैदास जो है वो इनके द्वारा जो चालीस रचित चालीस पद हैं वो आदि गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित हैं, ठीक है। ये भी एक आपकी बुक है आदि गुरु ग्रंथ साहिब। रैदास जो है वो आकाश धर्मा आकाश धर्मा गुरु रामानंद के शिष्य थे, ठीक है। जो आपके हम लोग के जो धर्म गुरु हैं रामानंद, उनके शिष्य थे कौन? रैदास जी, ठीक है। और ये जो रैदास जी हैं वो मीराबाई के गुरु माने जाते हैं, ठीक है। मीराबाई जो एक प्रसिद्ध कृष्ण भक्त कवित्री हैं, ठीक है, कृष्ण भक्त कवित्री हैं मीराबाई। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि किस भक्ति से इनका संबंध है मीराबाई का, तो कृष्ण भक्ति से है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है, ठीक है। देखिए तद्भव शब्द पहचानने का तरीका है कि जिसमें सिंपल वर्ड्स होते हैं, ठीक है, जिसमें कोई भी अनदर, जैसे दो वर्ड से एक वर्ड बनता है, जैसे छह बनता है दो वर्ड से, वैसे ही जो आपका नॉर्मल वर्ड होते हैं उसको तद्भव वर्ड कहते हैं। जैसे देखिए त्रिकुटी, जो त्र है ये भी दो से बना है, तो ये आपका तत्सम शब्द होगा, ये तद्भव नहीं होगा, ठीक है। खेत तत्सम होगा, ठीक है। खेत, खेत सिंपल है, खेत आपका तद्भव होगा, ठीक है। प्रभु, देखिए प में र लगा हुआ है, ठीक है, प्रभु ये भी आपका तत्सम होगा। नाथ, नाथ में भी ये भी आपका तत्सम वर्ड है, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे जो आपका खेत होगा वो तद्भव आंसर है और ये सारे जो हैं आपके तत्सम है, ठीक है। और इसका तत्सम क्या होता है, खेत का तत्सम क्या होता है, खेत का तत्सम होता है क्षेत्र, क्षेत्र, ठीक है, खेत का तत्सम अगर पूछ दिया जाए तो वो क्षेत्र होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज है? देखिए देशज में आपका एक क्लू है कि देशज शब्द आप कैसे पहचान सकते हो। तो देशज शब्द में क्या होता है कि कोई भी इसमें जो वर्ड होते हैं वो देखिए ये ड के नीचे बिंदु बना है, इनसे इनकी थोड़ी पहचान होती है। अगर हम थोड़ा पहचानना चाहें तो इन सब वर्ड से आप पहचान सकते हैं देशज वर्ड कौन सा है। ठीक है, ये आपका यहाँ पर देशज वर्ड है और ये तीनों, ठीक है, ये तीनों पतलून, औरत और लाश। ठीक है, देखिए लाश जो है वो तुर्की वर्ड है। ठीक है, औरत क्या है? औरत जो है वो अरबी वर्ड है और पतलून क्या है? ये अंग्रेजी यानी इंग्लिश वर्ड है पतलून। ठीक है, ये देखिए याद कर लीजिएगा, लाश तुर्की है, औरत अरबी है, ठीक है, और पतलून अंग्रेजी और धड़ाम जो है वो देशज है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। कनुप्रिया के रचनाकार कौन है? कनुप्रिया, कनुप्रिया किसने लिखा है? कनुप्रिया बताइए किसने लिखा है? फर्स्ट ऑप्शन है Dharmveer Bharti, B Range Raghav, C Bhagwati Charan Verma, D Nagarjuna. देखिए कनुप्रिया जो है वो धर्मवीर भारती ने लिखा है। ठीक है, इसके रचनाकार हैं धर्मवीर भारती। ठीक है, यह जो कनुप्रिया है यह काव्य विधा की रचना है और धर्मवीर भारती की जो अन्य रचनाएं हैं उनमें से ठंडा लोहा, अंधा युग, सात गीत वर्ष और एक देशांतर। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आप ये सब भी एक बार देख लीजिएगा, इसकी रचनाएं भी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पुल्लिंग वर्ड बताइए। चील, कढ़ी, सरसों, संतान। ठीक है, देखिए चील आपका कौन सा वर्ड है? स्त्रीलिंग है। ठीक है, और कढ़ी, कढ़ी भी स्त्रीलिंग है। देखिए सरसों, देखिए ये चारों एक तरह से ना स्त्रीलिंग है। ठीक है, संतान भी स्त्रीलिंग है, सरसों भी स्त्रीलिंग है, कढ़ी भी स्त्रीलिंग है और चील भी स्त्रीलिंग है। ठीक है, देखिए बट आयोग ने क्या किया है कि आयोग ने डी संतान को यहाँ पर पुल्लिंग का आंसर दिया है। ठीक है, संतान को आयोग ने पुल्लिंग माना है, बट चील, कड़ी, सरसों, संतान ये चारों जो है वो स्त्रीलिंग में आते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
उच्चारण स्थान की दृष्टि से कौन सा विकल्प शुद्ध है? देखिए उच्चारण की दृष्टि से, जैसे जो आप उच्चारण करते हैं कि कंठ वर्ण, तालव्य वर्ण, मूर्धन्य वर्ण, दंत्य वर्ण, ये सब आपने पढ़ा होगा। तो जब उच्चारण करते हैं तो कौन सा वर्ण श किसका है? जो बड़ा वाला श होता है वो क्या होता है? वो ये गलत दिया हुआ है, ये होता है तालव्य। ठीक है, तालव्य वर्ण होता है। स जो है दंत है, बिल्कुल सही है। च कंठ है, च कंठ है नहीं, कंठ च जो है वो ये भी तालव्य में आता है। ठीक है, श श श आपका मूर्धन्य में आता है, मूर्धन्य। ठीक है, तो आपका पूछा कौन सा विकल्प शुद्ध है, तो शुद्ध कौन सा है आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अशुद्ध है? देखिए इसमें अशुद्ध फाइंड करना है। ठीक है, दो महाप्राण व्यंजनों का उच्चारण एक साथ हो सकता है। देखिए दो महाप्राण व्यंजनों का उच्चारण एक साथ हो सकता है, बिल्कुल नहीं। ठीक है, तो ये क्या है, ये गलत हो जाएगा, तो यही आपका ऑप्शन सही है। हिंदी में ज्ञ का उच्चारण परंपरा से भिन्न हो गया है। देखिए ज्ञ जो है वो ज्ञ, ज्ञ आपका ज और ईय से मिलकर बना होता है। ठीक है, इन दोनों के योग से क्या बनता है, ज ज्ञ बनता है। तो उच्चारण परंपरा से भिन्न हो गया है, ये सही है। ठीक है, छ संयुक्त व्यंजन है, बिल्कुल छ को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। छ जो है वो क और स से मिलकर बना होता है, इन दोनों के योग से क्या बनता है, छ बनता है। ठीक है, और विसर्ग कंठ वर्ण है, विसर्ग, विसर्ग को कैसे शो करते हैं, विसर्ग को ऐसे शो करते हैं, दो बिंदुओं से विसर्ग ऐसे। ठीक है, चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा ए, दो महाप्राण व्यंजनों का उच्चारण एक साथ नहीं हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ हो सकता दिया है, तो ये ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा, जो कि अशुद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। मेरे लड़के ने मेरी आज्ञा का पालन नहीं किया, वाक्य में लड़के के विषय में कौन सा विकल्प अशुद्ध है? देखिए यहाँ पे क्या बताना है, अशुद्ध बताना है। ठीक है, अशुद्ध वर्ड पूछ रहा है, तो लड़का क्या है, ठीक है, ये लड़का जो है इसके बारे में पूछा। लड़का पुल्लिंग है, बिल्कुल है। लड़का करता है, मेरे लड़के, बिल्कुल। बहुवचन है, मेरे लड़के नहीं, बहुवचन नहीं है।
एक वचन है, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा, अशुद्ध कौन सा, तो अशुद्ध ऑप्शन सी, ट्वेल्थ का ऑप्शन सी जो है यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए इन्हीं क्वेश्चन के साथ सेशन को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।